नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके मेरे YouTube channel में जिसका नाम है CivilPlusIt techno. तो दोस्तों आज की वीडियो हम डिस्कस करने वाले हैं Retaining Wall के बारे में। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप Retaining Walls का VOLUME कैसे निकाल सकते हैं, उसकी क्वांटिटी आप कैसे फाइंड आउट करेंगे। जैसा कि आप नॉर्मल जानते हैं कि कभी भी कंस्ट्रक्शन वर्क यूज़ होता है तो उसमें आपको सीमेंट से लेके रेता बजरा आपको सब निकालना पड़ता है, तो आपको नॉर्मली वो फाइंड आउट करने में थोड़ी मुश्किल होती है। तो उसके बारे में मैं आज को आपको नॉर्मली डायग्राम के साथ में आपको समझा दूंगा कि आप उसकी क्वांटिटी कैसे निकालना चाहते हैं और कैसे निकाल सकते हैं। जैसा कि आप जानते हैं Retaining Wall मल्टीपल टाइप की होती है, लेकिन आज की वीडियो में मैं सिर्फ आपको ट्रेपेज़ॉइडल Retaining Wall के बारे में बताना चाहूँगा। जैसा कि आप जानते हैं हमारे इस Retaining Wall के कुछ पार्ट्स होते हैं, जिसमें से आपका एक सबसे पहले आएगा जो फाउंडेशन होती है। Foundation normally building construction work के लिए यूज़ करते हैं, टर्म को यूज़ किया जाता है, लेकिन Retaining Wall के लिए जो आप फाउंडेशन वर्ड है उसकी जगह पे आपको Base Slab का यूज़ करना है, क्योंकि हम फाउंडेशन उसको Base Slab कहते हैं। इसमें आपने सबसे क्या करना है, सबसे पहले आपकी Base Slab आएगी, आपको Base Slab को कैसे एडजस्ट करना है, उसके कैसे क्वांटिटी निकालनी है वो बताने से पहले मैं आपको बता दूं कि Base Slab के दो पार्ट्स होते हैं, एक आपका आएगा टो स्लैब आएगी और एक आपकी आएगी हील स्लैब। ये दोनों Base Slab के पार्ट्स हैं। उसके अलावा आपको एक स्टेम मिलेगा, स्टेम पार्ट जो होगा, जो आपकी हाइट होगी मेन Retaining Wall की, उसको स्टेम कहते हैं। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप किसी भी Retaining Wall का एरिया कैसे निकालेंगे या फिर उसका VOLUME कैसे निकाल सकते हैं। तो मैं फॉर एग्जांपल आपके लिए एक ट्रेपेज़ॉइडल Retaining Wall का स्ट्रक्चर आपके सामने ड्राइंग बना के दिखाता हूँ। जैसे यहाँ ड्राइंग में आपको मैं आपको ये क्लियर करके बता दूंगा। तो फॉर एग्जांपल मैं इसकी जो बेस जो Base Slab है उसका जो लेंथ जो विड्थ है वो आपको मैं यहाँ पे लेता हूँ। सपोज़ करिए मैं यहाँ पे आठ मीटर आपकी Base Slab की विड्थ लेता हूँ और लेंथ इसकी यहाँ पे बारह मीटर ले लेता हूँ। जो इस Base Slab की जो थिकनेस है उसको मैं यहाँ पे नॉर्मली यहाँ पे ज़ीरो पॉइंट टू फाइव ले लेता हूँ। उसके साथ में ही जो स्टेम की हाइट है, जो स्टेम की हाइट है उसको मैं यहाँ पे पाँच मीटर ले लेता हूँ। उसके साथ ही जो स्टेम का जो बॉटम पार्ट है या जो बॉटम बेस है उसको मैं यहाँ पे पॉइंट ज़ीरो थ्री मीटर ले लेता हूँ और जो इसका टॉप मोस्ट पार्ट है उसको मैं यहाँ पे कंसीडर कर लेता हूँ ज़ीरो पॉइंट वन फाइव। ठीक है दोस्तों, तो नॉर्मली हम इसको क्या करते हैं, दो पार्ट में डिवाइड कर लेते हैं। एक को ले लेते हैं हम यहाँ पे कंसीडर कर लेते हैं पार्ट वन और इसको सेकंड को लेते हैं पार्ट टू।
उसके साथ में ही हम यहाँ पे जब इसको पार्ट वन का जो VOLUME निकालेंगे तो VOLUME कैसे निकालेंगे हम, क्योंकि आप देख पा रहे हैं जो नीचे का बेस है, जो आपकी Base Slab है, Base Slab फुटिंग है, वो जो आपकी है वो रेक्टेंगुलर शेप की है। तो हम यहाँ पे नॉर्मली क्या करेंगे, VOLUME ऑफ रेक्टेंगुलर। तो जैसे कि आप जानते हैं VOLUME ऑफ रेक्टेंगुलर आपका सिंपल होता है L into B into H, and length into width into height, ठीक है। तो वहाँ पे हम नॉर्मली इसकी लेंथ जो ली है हमने 12 मीटर, वो उसको मल्टीप्लाई करते हैं यहाँ पे हम 8 मीटर से, और जो उसकी थिकनेस है वो ली हमने 0.25। तो नॉर्मली ये मल्टीप्लाई करके हमारी वैल्यू जो आती है वो हमने यहाँ पे लिख दी, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं हमारा मल्टीप्लाई करने के बारे में हमारा जो VOLUME ऑफ रेक्टेंगुलर आया वो आया हमारा 24 क्यूबिक मीटर, ठीक है। तो ये हमारा हो गया फर्स्ट पार्ट, तो इसका हमने निकाले यहाँ पे VOLUME। इसके साथ ही हम निकालेंगे अभी अपना दूसरे पार्ट का जो आएगा हमारा VOLUME of trapezoidal. VOLUME of trapezoidal निकालने के लिए हम क्या करेंगे, हम सबसे पहले लेंगे जो हमारा अपर पार्ट है, जो हम स्टेम का जो हमारा जो टॉप मोस्ट पार्ट है जो हमने लिया हुआ है 0.15, उसमें प्लस करेंगे जो हमारा इसका बेस है स्टेम का 0.3, उसको डिवाइड करेंगे हम 2 से, और ब्रैकेट लगा के हम इसकी जो हाइट है इससे मल्टीप्लाई कर देंगे, और उसके साथ में ही हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे इसकी लेंथ से, तो इसका जो है वो VOLUME निकल आएगा हमारा। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं हम जब इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो 0.15 प्लस 0.3 डिवाइड बाई 2, इसको मल्टीप्लाई किया हमारी हाइट से, हाइट जो हमने ली है 5 मीटर, और उसके साथ ही हम इसकी लेंथ से मल्टीप्लाई करते हैं। लेंथ जो हमारी जो Base Slab की जो लेंथ होगी वो होगी इसकी लेंथ, तो वो आएगी ten metre, sorry twelve metre. Twelve metre को जब हम मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारी वैल्यू आती है, मल्टीप्लाई करने के बाद हमारी जो वैल्यू आती है वो आती है 11.25 क्यूबिक मीटर। उसके बाद हम इसका टोटल VOLUME निकालने के लिए क्या करेंगे, हम करेंगे यहाँ पे पार्ट वन और पार्ट टू को प्लस, जो कि हमारा आया था 24 और 11.25 क्यूबिक मीटर। दोनों पार्ट्स को प्लस करने के बाद में हमारा बना यहाँ पे 35.24 क्यूबिक मीटर। तो आप ऐसे ही इसका VOLUME निकाल सकते हैं किसी भी retaining wall का। उसके साथ में ही जैसे आप सीमेंट की क्वांटिटी निकालना चाहते हैं और आपको एग्रीगेट की वैल्यू निकालनी है या सैंड की वैल्यू निकालनी है, तो आपको नॉर्मली पता है कि कौन से बेसिक्स हैं जिसके आपको लगा के आपको नॉर्मल ही वहाँ से आपकी क्वांटिटी निकल आएगी। यहाँ पे मैं आपको बता दूँगा, अगर आपको सीमेंट की वैल्यू निकालनी है तो सीमेंट की वैल्यू अगर आपको रेशियो 15 एम फिफ्टीन के केस में निकालनी है तो आपको सिंपली क्या करना है, सीमेंट के केस में आपको 0.32 इंटू ट्वेंटी इंटू आपकी जो क्वांटिटी आई है टोटल उसको आपको मल्टीप्लाई करना है, जिससे आपकी सीमेंट की वैल्यू निकल आएगी।
उसके साथ ही आपको जब एग्रीगेट का निकालना हो, एग्रीगेट से पहले हम सैंड का निकाले थे, जब आपको सैंड की वैल्यू निकालनी होगी तो आपको सिंपली क्या करना है, आपको 0.47 को मल्टीप्लाई करना है जो आपकी टोटल क्वांटिटी आई है thirty four point two five sorry thirty five point two four जो आपकी वैल्यू आई उसको आपको सिंपली मल्टीप्लाई करना है, जिससे आपकी सैंड की वैल्यू निकल आएगी। और जो रहा आपकी थर्ड कंडीशन, जो आपको एग्रीगेट्स निकालने हैं, एग्रीगेट्स भी डिपेंड टाइप के होते हैं दोस्तों। जैसे कि आप अगर रेशियो एम फिफ्टीन के लिए, अगर आप ग्रेड एम फिफ्टीन के लिए यूज़ करते हैं तो उसमें आपका जो नॉर्मली ग्रेड आएगा वो आपका आएगा टेन एम एम और ट्वेंटी एम एम का। तो जब आप केस एग्रीगेट टेन एम एम की बात कर रहे हैं तो टेन एम एम के लिए आपको सिंपली वहाँ पे मल्टीप्लाई करना है ज़ीरो पॉइंट टू फोर से, जो आपकी टोटल क्वांटिटी ऑफ VOLUME जो आया है आपका टोटल, उससे आपको ज़ीरो पॉइंट टू फोर को मल्टीप्लाई करना है। और एग्रीगेट ट्वेंटी एम एम के लिए आपको ज़ीरो पॉइंट सिक्स सेवन से टोटल क्वांटिटी को मल्टीप्लाई कर देना, जिससे कि आपकी एग्रीगेट की वैल्यू निकल आएगी। और जो आपका मार्केट रेट चल रहा होगा उससे आपने सिंपली सीमेंट का जो मार्केट रेट होगा उससे मल्टीप्लाई करना है, सैंड का जो मार्केट रेट हो आपका लोकल एरियाज़ में उससे मल्टीप्लाई करना है, और एग्रीगेट का ही सेम आपने लोकल मार्केट से पता करके उसको मल्टीप्लाई करना है, जिससे कि आपकी जो वैल्यू है, जो आपका टोटल उस स्ट्रक्चर को बनाने में खर्च आएगा वो आपका निकल आएगा। उसके साथ में आप जब लेबर निकालनी है तो आपको लेबर सिंपली आपको आ, लोकल जो वहाँ की मैनेजमेंट होगी, जो भी एस्टिमेट जिसने प्रिपेयर किया होगा वो आपको सारा सिंपली उसमें निकल के आ जाएगा। तो आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही है। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा, क्योंकि मेरी जो नेक्स्ट वीडियोज़ है वो आपको सबसे जल्दी मिल सके। इसके लिए बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा। इस वीडियो को देखने के थैंक यू.